एनिमल अटेंडेंट डायरेक्ट भर्ती 2023 के जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। 19 जनवरी 2024 से ये फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। आज इस वीडियो में फुल प्रोसेस देखेंगे कि देखेंगे कि हम किस तरीके से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फुल प्रोसेस इस वीडियो के अंदर है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो यहाँ पे जो क्लोजर डेट है वो यहाँ पे 17 फरवरी 2024 रहने वाला है। तो यहाँ पे जो है फीस क्या लगने वाली है सारा आगे बता रहा हूँ मैं इस वीडियो के अंदर, जैसे जैसे ये फॉर्म फिल करूँगा। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं इस वीडियो वीडियो को बगैर टाइम वेस्ट किए। फॉर्म को फिल करने के लिए आपके पास S S O I D होना ज़रूरी है। यदि आपके पास S S O I D नहीं है तो मैं आई बटन के अंदर लिंक दे रहा हूँ उस वीडियो का, जिस वीडियो के अंदर मैंने प्रॉपर तरीके से बताया है कि आप S S O I D किस तरीके से बना सकते हैं, किस तरीके से S S O I D create कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ से S S O I D में आपको लॉगिन कर लेना है। आपकी S S O I D बन गई है। आप इस वीडियो को देखेंगे उसके बाद में इस वीडियो पे आ जाइए। यहाँ पे देखिए, जैसे ही यहाँ पे S S O I D हमारा बन जाता है तो login S S O user name और यहाँ पे पासवर्ड डाल के हमें लॉगिन करना होता है। मैं ये चीज़ें लॉगिन यहाँ पे कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करते हैं, जैसे ही लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएंगे। वरना क्या होगा, आपके सामने एप्लीकेशन होंगे ही नहीं। जैसे मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से, यहाँ पे क्लियर कर लेता हूँ एप्लीकेशन, आपको प्रॉपर ये चीज़ें पता चल सके। जैसे यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन नज़र आ जाएंगे, आपको सर्च का एक आइकन दिख रहा होगा, ये सर्च वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे सर्च में आपको जैसे यहाँ पे रिक्वायरमेंट पोर्टल है, तो यहाँ पे ये क्या है कि आप उस हिसाब से लिख लीजिए जिस हिसाब से वो एप्लीकेशन का नाम है। तो मैं आपको बताता हूँ प्रॉपर यहाँ पे सर्च करके, यहाँ पे जैसे सर्च बॉक्स के अंदर हमने क्विक सर्च सर्च के अंदर किया, आर ई सी लगाया, उसके बाद में देख सकते हैं ये पोर्टल आ गया हमारे सामने। ये पोर्टल, इस पोर्टल को हमें क्या करना है, ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों इस पोर्टल को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे एक यहाँ पे जो है फॉर्म आपको दिख रहा होगा ऑन गोइंग के अंदर। ऑन गोइंग के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं एनिमल अटेंडेंट डायरेक्ट भर्ती जो ये दिख रहा है। इसके बाद में यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। ये दोस्तों अब यहाँ पे अप्लाई पे आप क्लिक करोगे तो आपका अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि आपको वन टाइम जो रजिस्ट्रेशन है वो आपको करना पड़ेगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाले टैब के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करते हैं हम इसके ऊपर, तो यहाँ पे हमारा पूरा वन टाइम जो डैशबोर्ड है, रजिस्ट्रेशन डैशबोर्ड है, वो ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों देख सकते हैं वन टाइम इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे हम वन टाइम रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे जन आधार नंबर डालना है। उसके बाद में उस मेंबर को सेलेक्ट करना है जिस मेंबर के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक। उसके बाद में आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, आधार की ओटीपी आएगी।
जो कि यहाँ पे आधार ओटीपी मुझे यहाँ पे एंटर कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे जो है आधार ओटीपी है वो एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार ओटीपी एंटर करने के बाद मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करूँगा और ये जो डाटा है वो जन आधार से ले लेगा। इसके बाद में गेट फ्रॉम एसएसओ आईडी से आपको ईमेल आईडी लेनी है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा जब एसएसओ आईडी क्रिएट करें तो अपडेट के अंदर जाके ईमेल भी ज़रूर अपडेट करें। अब देखिए यहाँ पे आपका पाँच अंक का एक ओटीपी आएगा, उसके बाद में वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्लिक करना होगा।
तो यहाँ पे जो है आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद में आपको होम पे क्लिक करना है। होम पे जैसे ही क्लिक करेंगे फिर अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना है।
उसके बाद में अप्लाई नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो हो जाएगा। इसके अंदर बेसिक डिटेल्स आपकी फिल होगी, जो कि आपकी वन टाइम रजिस्ट्रेशन से ओटीआर से ले ली जाएगी, जिसके अंदर आवेदक का नाम जो कि यहाँ से आपका ले लिया जाएगा, जो आपने ओटीआर के अंदर रजिस्टर करवाया है। उसके बाद में पिता का नाम आ जाएगा, माता का नाम वहाँ नहीं आता है, आपको माता का नाम एंटर करना है। यहाँ पे आपको माता का नाम एंटर करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ भी ओटीआर से सीधा आ जाता है, आपको कुछ भरने की ज़रूरत नहीं होती है। और फिर जो आयु आने वाली है वो आपकी एक जनवरी 2025 बेस होने वाली है। इसके बाद में आपको अपनी कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट करनी है। कैटेगरी भी ज़्यादातर वन टाइम ओटीआर से भी आ जाती है। इसके बाद में यहाँ पे आपको धर्म सेलेक्ट करना पड़ता है, ये चीज़ आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर वैवाहिक स्थिति भी आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी। वैवाहिक स्थिति सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको बालकों की संख्या जो कि जीरो नहीं है, जो जीरो जीरो आपको नजर यहाँ पे एंटर करनी है, पुट करनी है। यहाँ पे जैसे अनमैरिड लिख दिया, उसके बाद में जो है यहाँ पे जीरो जीरो लिख लीजिए। उसके बाद में दोस्तों मोबाइल नंबर है वो भी आपका ओटीआर से आ जाएगा। यदि चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद में व्हाट्सअप नंबर भी यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, आ जाएगा, अपडेट भी कर सकते हैं। ईमेल आईडी आपका यहाँ पे आ जाएगा और आधार नंबर भी आ जाएगा। इसके बाद में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसे ही नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा, क्या आप राजस्थान के अनुसूचित जन क्षेत्र से संबंधित है? अनुसूचित से है तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। मैंने यहाँ पे नो किया। इसके बाद में यहाँ पे जो है कॉर्पोरेशन एड्रेस है जो आपको यहाँ पे एंटर करना है और फिल करना है। इसके बाद में देख सकते हैं कैंडिडेट की यहाँ पे वेरिफिकेशन स्टेज है, वो जन आधार आईडी है, इसकी जन आधार मेंबर आईडी है और आधार नंबर ये सब कुछ दे रखा है। वेरीफाई बाय कैंडिडेट खुद नहीं वेरीफाई किया है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आपको
नेक्स्ट का एक आइकन देख रहा होगा, नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसके अंदर लिखा है given mobile number and email are you correct. क्या यहाँ पे जो दिया रखा है आपने मोबाइल नंबर ईमेल एड्रेस दे रखा है वो क्या सही है? तो आपको क्या करना है, यहाँ पे येस के ऊपर क्लिक करना है। फिर से आपको मोबाइल नंबर और अपना ईमेल एड्रेस है वो चेक कर लेना है। उसके बाद ही येस के ऊपर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि बाद में एडिट यहाँ पे नहीं होने वाला है। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस है वो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर आपका पर्सनल डिटेल्स आपसे पूछा जाएगा, जिसके अंदर आपको गृह जिला होम डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद में आपका होम ब्लॉक पूछा जाएगा। उसके बाद में आपकी तहसील यहाँ से आपको सेलेक्ट करनी है। फिर उसके बाद में विलेज आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में देख सकते हैं क्या settle in India from other country, यदि अदर कंट्री से हो आप, किसी अदर कंट्री से इंडिया के अंदर सेटल हुए तो यहाँ पे यस करना है, वरना आपको यहाँ पे नो करना है। इसके बाद में यदि आप यहाँ पे यस करते हो तो उसके बाद में यहाँ पे फ्रॉम विच कंट्री, किस देश से आप आए हो वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ नो कर दिया, यहीं से मैटर खत्म हो गया। इसके बाद में आपको नेक्स्ट पेज पे, यहाँ पे इसी पेज पे यहाँ पे देख सकते हैं विशेष श्रेणी आपसे पूछी जाएगी, क्या आप भूतपूर्व भूतपूर्व सैनिक हो, तो यहाँ पे हो तो यस कर लेना, वरना नो कर लेना। उसके बाद में क्या आप एक उत्कृष्ट खिलाड़ी हो, यदि उत्कृष्ट खिलाड़ी हो नेशनल या इंटरनेशनल वो आप सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं हो तो नो पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में क्या आप एनसीसी कैडेट प्रशिक्षण है आपके पास, एनसीसी, तो एनसीसी है एनसीसी, ठीक है, क्या है वो आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप नो कर लीजिए, है तो यस कर लीजिए। उसके बाद में आपसे जो है सर्टिफिकेट की जो वैधता है वो आपसे पूछी जाएगी। ठीक है, उसके बाद में क्या आप भूतपूर्व कैदी है तो आप हो तो यस कर ले, नहीं हो तो नो कर ले। यस कर लोगे तो फिर इसके बाद में आपको देख सकते हैं are you existing state government state government employer, क्या आप मौजूदा राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, है तो यस कर लीजिए, वरना नो कर लीजिएगा। इसके बाद में यदि आपको कोई एज के लिए रिलैक्सेशन चाहिए तो आप यहाँ पे जो है इनको सेलेक्ट करना है। इसके जो भी आप एलिजिबल हो जिसके लिए आप उसके लिए जो है एज की रिलैक्सेशन पा सकते हैं। उसके बाद में आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे इसके बाद में हमारा जो स्टेज रहने वाला है वो रहने वाला है क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस का। इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है चेक मार्क पे राइट क्लिक कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको नीचे की तरफ देख सकते हैं आपको टेंथ की जो है अपनी डिटेल्स फिल करनी है, सेकेंडरी की डिटेल्स फिल करनी है। इसके लिए जो एलिजिबिलिटी होने वाली है वो आपकी टेंथ ही रहने वाली है।
इसके अंदर ट्वेल्थ की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि आपके टेंथ कर रखी है तो इसके लिए आप एलिजिबल है। देख सकते हैं रेड डॉट लगा हुआ है। इसके बाद में यहाँ पे आपको अपना सब्जेक्ट डाल देना है, जो भी सब्जेक्ट आपके टेंथ के अंदर है। उसके बाद में आपको अपना बोर्ड है वो सेलेक्ट करना है, जिस बोर्ड से आपका यहाँ पे एग्जाम हुआ है, जैसे board second board of secondary education Rajasthan. इसके बाद में आपको यहाँ पे रोल नंबर एंटर करना है। फिर जो फॉर्मेट रहने वाला परिणाम या परसेंटेज या फिर यहाँ पे ग्रेडिंग हुआ है वो परसेंटेज के अंदर हुआ तो परसेंटेज। उसके बाद में आपको जो उत्तीर्ण होने वाली वर्ष है वो आपको एंटर करना है। फिर आपको अपना जो जो भी परसेंटेज प्राप्त हुए है वो एंटर करना है। उसके बाद में नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपका जो यहाँ पे खुलने वाला है ऑप्शन वो है आइडेंटिफिकेशन एंड इनो इनक्लोजर। तो यहाँ पे तो इसके अंदर क्या होगा, इन इसके अंदर फोटोग्राफ और सिग्नेचर है वो अपलोड करने होंगे आपको। यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर जो फोटो की जो मिनिमम साइज रहने वाली है वो आपकी 50 के बी होने वाली है और मैक्स 100 के बी होने वाली है, जो कि फॉर्मेट यहाँ पे दे रखा है जेपीईजी और जेपीजी। इसके अंदर यहाँ पे उसके बाद में सिग्नेचर की भी जो साइज है वो मिनिमम 20 और 20 के बी और यहाँ पे जो मैक्सिमम है वो 50 के बी रहने वाली है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेनी है वो फाइलें। उसके बाद में विजिबल बॉडी मार्क्स यहाँ पे आपको एंटर करना है, जो भी हो, जैसे यहाँ पे मैंने दे रखा है। इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सिग्नेचर ये अपलोड कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे ध्यान रखिएगा सिग्नेचर के लिए आपको जो, जो नाम आपने लिखा है वो आपको ध्यान रखना है, वो नाम आपको छोटे अक्षरों के अंदर लिखना है जो कि यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं, वरना अपलोड नहीं होगा। इसके बाद में आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपका प्रीव्यू खुल जाएगा, आपके फॉर्म का पूरा प्रीव्यू खुल जाएगा। एक बार आपको पूरी डिटेल्स है वो वेरीफाई कर लेनी है। ठीक उसी के बाद में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पे सारी डिटेल्स वेरीफाई करने के बाद में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, फिर आपको फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। उससे पहले आपको चेक मार्क पे राइट क्लिक करना है, उसके बाद में फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। ठीक उसके बाद में आपका जो घोषणा है उसके ऊपर क्लिक करना है, फिर सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। मैंने आपको बस जैसे बता दिया। फाइनल सबमिट जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बता दिया जाता है, dear candidate once you click on final submit button after that you can not make any changes in the online form application form. आप यदि एक बार यहाँ पे देखिए वंस क्लिक, एक बार आपने जैसे यहाँ पे क्लिक कर लिया फाइनल सबमिट पे, तो उसके बाद में आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे, ऑनलाइन फॉर्म को आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो kindly check the application form carefully and before final submit. पहले ध्यान से फॉर्म को देख लीजिए, उसके बाद में आप सबमिट कीजिएगा। यहाँ पे आपको चेक मार्क पे राइट क्लिक करना है। जैसे ही चेक मार्क पे राइट क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है, फॉर्म का प्रीव्यू आपके सामने आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये फॉर्म हमारा सक्सेसफुली है वो सबमिट हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्रिंटर का आइकन देख रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करके इस फॉर्म को आप सेव करके रख सकते हैं।
जो भी यहाँ पे आगे ज़रूरत होगी उस हिसाब से आप सेव करके रख सकते हैं। सेव नहीं करते तो भी S S O I D के अंदर कोई भी फॉर्म यहाँ पे आपका गायब नहीं होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।